Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel and you are watching BS English with Laiba. Our today's topic is Once Upon a Time by Nadine Gordimer. सबसे पहले हम लोग राइटर का इंट्रोडक्शन पढ़ते हैं। nadine gordimer जो है वो 20 नवंबर 1923 साउथ अफ्रीका में पैदा हुई। इनके पेरेंट्स जो थे वो ज्यूइश इमिग्रेंट्स थे और 15 साल की उम्र में इन्होंने अपना फर्स्ट वर्क जो था वो पब्लिश करवा लिया था। उसके अलावा एंटी अपार्थाइड मूवमेंट में ये इन्वॉल्व थी। एंटी अपार्थाइड मूवमेंट क्या होती है हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में, सॉरी इसी लेक्चर में हम लोग जो है फर्दर डिस्कस करेंगे इसको। उसके अलावा इन्होंने बहुत ज़्यादा नॉवल, शॉर्ट स्टोरीज और एसेज लिखे हैं। इन्हें नोबेल प्राइज़ भी मिला है इन 1991। अगर हम इनकी राइटिंग्स की बात करते हैं तो उसके अंदर हमें रेसिज्म, मोरालिटी, फियर, इनजस्टिस, ये सारे एलिमेंट हमें इनकी राइटिंग्स में नज़र आते हैं। अल्टीमेट सफारी जो कि बहुत ज़्यादा फेमस short story है वो भी इन्होंने लिखी है। उसके अलावा ये जुलाई 13, 2014 में इनकी डेथ हो गई, ठीक है। उसके अलावा इन्होंने साउथ अफ्रीका की जो सिचुएशन थी, जो साउथ अफ्रीका के जो लोग थे उनके बारे में बहुत ज़्यादा लिखा है अपनी राइटिंग्स के अंदर, और ये चीज़ हमें आज की राइटिंग में भी नज़र आती है। ये जो short story है ये 1989 में पब्लिश की गई, फर्स्ट पर्सन नरेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको लिखा गया है। टेक्निक्स इसके अंदर जो यूज़ की गई हैं वो है सिंबलिज्म, स्टोरी टेलिंग और आयरनी। सिंबल्स इसके अंदर जो यूज़ किए गए हैं वो है body cage, the incident of the murder of the woman, the wire, wall. ये सारे जो हैं इसके इंपॉर्टेंट सिंबल्स हैं। अगर हम इसके themes की बात करते हैं तो उसके अंदर हमें fear, equality, racism, insecurity, suspense, freedom, innocence, ये सारे themes हमें इस short story के अंदर नज़र आते हैं। अगर हम इसके background की बात करते हैं तो इसका background जो है उसमें हमें एंटी अपार्थाइड मूवमेंट नज़र आती है। बेसिकली ये मूवमेंट जो थी वो 1948 से 1990 तक जारी रही। इसके अंदर जो ब्लैक पीपल थे उन्होंने अपने राइट्स हासिल करने के लिए मूवमेंट स्टार्ट की थी। जो वाइट पीपल जो थे उनको उनकी कॉलोनी से निकाल दिया गया था। वहाँ पे वाइट पीपल जो थे वो बहुत ज़्यादा तादाद में बढ़ गए थे, एक्सपेंड हो गए थे, उन्होंने अपने एरिया को एक्सपेंड कर लिया था। तो उन्होंने क्या किया था, जो सबर्ब एरिया है, जो वहाँ का साउथ अफ्रीका का जो एरिया है, जो कॉलोनीज थी ब्लैक पीपल की, वहाँ से उनको निकाल दिया था कि वहाँ पे रेसिज्म था वो बहुत ज़्यादा था और वहाँ पे वाइट पीपल और ब्लैक पीपल जो थे वो इकट्ठे नहीं रह सकते थे। तो वाइट पीपल जो थे उन्होंने एक लॉ बनाया जिसके थ्रू उन्होंने ब्लैक पीपल को वहाँ से निकाल दिया। पुलिस आई, पुलिस ने आके वहाँ के बच्चों को, औरतों को वहाँ पे मार कुटाई शुरू कर दी, वहाँ पे जो आई आग लगाना स्टार्ट कर दी, स्कूल के बच्चों को मारना स्टार्ट कर दिया। तो पुलिस ने वहाँ से ब्लैक पीपल, ब्लैक पीपल जो थे उनको वहाँ से निकाल दिया था। अब यहाँ पे जो ब्लैक पीपल थे वो वो जॉबलेस हो गए थे, उन्हें ज़िंदा रहने के लिए खाने की ज़रूरत थी, सोने के लिए उन्हें जगह चाहिए थी, अपने बेसिकली उनको अपनी सर्वाइवल के लिए जो बेसिक नीड होती है कि ह्यूमन की, उसको वो चाहिए थी सारी, ठीक है।
अब उन चीज़ों को हासिल करने के लिए वो लोग एफर्ट कर रहे थे, ये मूवमेंट स्टार्ट की उन्होंने ताकि वो अपने राइट्स को दोबारा से हासिल कर सकें। और किस तरह से वाइट पीपल जो थे वो खौफ फील कर रहे थे ब्लैक पीपल से, उन्होंने किस तरह से ख़ुद को प्रोटेक्ट किया अपने घरों में रह के, अपने घरों के इर्द गिर्द जो थी फेंसेस बनाई ताकि वो ख़ुद को ब्लैक पीपल से जो थे वो बचा सकें। सो ये सारी सारी चीज़ें जो हैं हमें इस short story के अंदर नज़र आती हैं, ठीक है। अब बढ़ते हैं अपनी समरी की तरफ। अब समरी स्टार्ट होते हैं कि नरेटर जो है हमारा, इसको एक रिसीव लेटर जो है रिसीव होता है, उसमें इसको कहा गया होता है कि आप बच्चों के लिए एक पोइम लिखें, लेकिन जो हमारी नरेटर जो है वो इनकार कर देती हैं ये ये जो स्टोरी है बच्चों के ऊपर लिखने के लिए। वो कहती हैं कि मैं बच्चों के ऊपर नहीं लिखूंगी, उसके ऊपर लिखूंगी जो मेरा दिल चाहेगा या जिसकी लोगों को ज़रूरत होगी, क्योंकि वो एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट है। short story writer होने के साथ साथ वो एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट भी हैं, ठीक है। मिडल ऑफ द नाइट जो है उनकी आंख खुल जाती है। क्यों आंख खुलती है? क्योंकि उसको आवाज़ सुनाई देती है फुटस्टेप्स के, जैसे वो इन जो कदम जो है वो इंट्रूडर्स के हैं और वो उस पर हमला करने के लिए आ रहे हैं, उसके बेडरूम की तरफ बढ़ रहे हैं, और वो फील करती है कि जैसे यहाँ पे कोई क्राइम जो है वो होने वाला है और वो विक्टिम बनेगी उस क्राइम का। वो सोचती है कि मेरे पास तो कोई गन भी नहीं है या कोई ऐसा तरीका ना किसी सिक्योरिटी के मैं खुद को जो है वो डिफेंस कर सकूँ, ठीक है, खुद को जो मैं प्रिवेंट कर सकूँ, प्रोटेक्ट कर सकूँ। अब इस short story की जब ओपनिंग होती है तो हमें यहाँ पे फियर का थीम नज़र आता है यहाँ पे, ठीक है, कि वो बहुत ज़्यादा सॉरी खौफनाक फील कर रही है यहाँ पे। उसके अलावा हमें यहाँ पे सस्पेंस का एलिमेंट नज़र आता है कि वो सोचते हैं कि मेरे मैं मेरे पास कोई भी ऐसा इंस्ट्रूमेंट नहीं है जिससे मैं ख़ुद को प्रोटेक्ट कर सकूँ, ठीक है। उसके अलावा नरेटर को जल्दी ही रियलाइज़ हो जाता है कि वो जो क्रिकिंग साउंड की जो आवाज़ उसको फील हो रही है वो कहीं और से नहीं बल्कि वहाँ पे जो गोल्ड माइंस उसके घर के करीब वहाँ से उसको आवाज़ें आ रही हैं, उसकी वजह से घर पे जो है वो थरथराहट फील होती है, उसको वो खौफ तारी हो जाता है उसके ऊपर, ठीक है। उसके बाद वो सो नहीं पाती है, वो सारी चीज़ें उसके माइंड में घूम रही होती हैं, वो सोने की कोशिश भी करती है लेकिन फिर भी उसको नींद नहीं आती। तो फिर क्या करती है कि वो सोच रही होती है कि जो अपने उसके इर्द गिर्द इन्वायरमेंट में जो इंसिडेंट हुए हुए होते हैं, जो सिचुएशन होती है उसके बारे में सोचती है। फिर वो सोचती है कि यहाँ पे एक औरत थी मेरे नेबरहुड में जिसका जो था मर्डर हो गया था। यहाँ पे जो मर्डर है उस वुमन का यहाँ पे वायलेंट वायलेंस को हाईलाइट कर रहा है कि वहाँ की जो सिचुएशन है वो बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल है, ठीक है। वहाँ पे जो तशद्दुद है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, खौफ लोगों में, हॉरर का जो एलिमेंट है वो हमें यहाँ पे नज़र आता है, ठीक है। उसके अलावा क्या करती है, वो अपने आप को बेड टाइम स्टोरी सुनाती है। अब बेड टाइम स्टोरी उस वक्त सुनाई जाती है जब आप अपने माइंड को रिलैक्स करना चाहती हैं, ठीक है। अब वो बेड टाइम स्टोरी सुनाती है और वो स्टोरी का आगाज़ इस तरह से होता है कि एक आदमी है, एक औरत है, एक हैप्पीली मैरिड लाइफ जो है वो गुजार रहे हैं, उनका एक बेटा होता है। अब नोट करने वाली चीज़ यहाँ पे यह है कि यहाँ पे जो नरेटर है, सॉरी जो राइटर है हमारी, वो कह रही है कि मैन और वुमन जो है वो एक हैप्पीली मैरिड गुजार रहे होते हैं, ठीक है, कि वो अपनी हैप्पी लाइफ गुजार रहे होते हैं। अब उनका एक बेटा होता है, उसके अलावा जिससे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, एक हाउसमेड होती है, स्किल्ड गार्डन गार्डनर होता है वहाँ पे। उसके अलावा वहाँ पे एक पुल बनाया गया हुआ होता है उसके इर्द गिर्द वो बाड़ क्रिएट करते थे ताकि जो हमारा बेटा जो है उसमें गिर ना जाए या उसमें डूब ना जाए, ठीक है।
अब short story के स्टार्ट में तो हमें बताया जाता है कि ये हैप्पी मैरिड लाइफ गुजार रहे हैं, ठीक है। उसके अलावा इनकी हैप्पी लाइफ गुजर रही है, लेकिन at the end of the story हमें देखने को मिलेगा कि किस तरह से हैप्पी लाइफ जो है वो अनहैप्पी लाइफ बन जाती है, ठीक है। उसके अलावा जो हस्बैंड जो है वो क्या करता है कि अपने घर में जो है इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक गेट्स लगा लेता है, ठीक है, क्योंकि उसकी वाइफ जो है वो बहुत ज़्यादा खौफजदा हुई हुई होती है ताकि वो अपने घर को, अपने बच्चों को जो है वो अपने बच्चों को जो है प्रिवेंट कर सके due to the black people, ठीक है, कि अपने ब्लैक पीपल से जो लोग हैं वहाँ पे जो लोग अटैक कर रहे हैं उनसे उनको बचा सके। अब लिटिल बॉय जो है उसके लिए यहाँ पे एक स्पीकर सिस्टम अरेंज किया गया होता है। बेसिकली स्पीकर सिस्टम वो इसलिए लगाते हैं ताकि जो बाहर से आने वाले लोग हैं वो घर के अंदर एंटर ना हो, बल्कि हम घर के बाहर से ही उनसे राब्ता कर सकें, क्योंकि वहाँ पे गुंडागर्दी जो थी, रश थी, वो बहुत ज़्यादा हो रही थी और किसी पे भी एतबार नहीं किया जा सकता था। वहाँ पे हॉरर फियर इतना ज़्यादा था, इसलिए वहाँ पे स्पीकर सिस्टम जो था वो लगाया गया था। और ये स्पीकर सिस्टम जो था उसके बेटे और उसके दोस्तों के दरमियान एज अ वॉकी टॉकी भी यूज़ हो रहा था, ठीक है। उसने सिक्योरिटी बार जो थी अपने दरवाज़ों पे वो बहुत ज़्यादा बढ़ा दी थी, अपनी विंडोज़ के ऊपर उसने अलार्म सिस्टम जो था, दरवाज़ों के ऊपर अलार्म सिस्टम जो था वो सेट कर दिया था ताकि कोई भी शख्स गुजरे अलार्म बजे तो हम लोगों को जो है वो पता चल जाए कि कोई घर में एंटर हुआ है। उसके अलावा उनके घर में कुत्ता भी था, एक बिल्ली भी थी, और बाज़ दफ़ा वो अलार्म जो है वो बिल्ली के टच करने से भी बंद हो जाता था, बिल्ली गुजरते वगैरह कहीं टच हो जाता था तो वो अलार्म जो है वो बंद हो जाता था, ठीक है। अब बाज़ दफ़ा ये अलार्म बंद होता था ना तो घर वालों को यही फील होता था कि शायद वो बिल्ली की वजह से बंद हो गया है, ठीक है, या किसी पेट ने इसको जो था वो टच कर दिया है, और उसी वजह से बाज़ दफ़ा जो इंट्रूडर्स थे वो भी इस मौके का फ़ायदा उठा के घर में एंटर हो जाते थे, ठीक है। अब यहाँ पे जो ब्लैक पीपल जो थे वो अनएम्प्लॉयड हो चुके थे, उनको खाने के लिए खुराक की ज़रूरत थी, रहने के लिए उनको जगह की ज़रूरत थी, वो लोग अपनी जॉब को जो है वो तलाश कर रहे थे उन सबर्ब्स एरिया में, सबर्ब कहते हैं एरिया को वहाँ पे, ठीक है, वहाँ पे उस एरिया में वो लोग अपनी जॉब को तलाश कर रहे थे। अब यहाँ पे जो वुमन है, यहाँ पे बेसिकली जो एक हमें फैमिली दिखाई जा रही है उसके अंदर जो वुमन है वो खाना भेजना चाहती है उन लोगों के पास जो ब्लैक पीपल हैं, लेकिन यहाँ पे उसके जो हाउस मेड है और हस्बैंड जो है उसको मना कर देते हैं कि एक रिस्की काम है और वो लोग जो है क्रिमिनल्स हैं। अब वुमन जो उनकी बात मान लेती है, वो बगैर कोई क्वेश्चन किए अपनी मेड से या फिर अपने हस्बैंड से उसकी बात को मान लेती है। यहाँ पे हमें फियर का एलिमेंट नजर आता है कि वो कितनी ज़्यादा खौफजदा है, वो बगैर सवाल के उनकी बात को एक्सेप्ट कर लेती है, ठीक है। अब जो फैमिली है, जो मैन और वुमन है, वो डिसाइड करते हैं कि हम लोग जो अपनी दीवारें हैं घर की उसको और ज़्यादा ऊंचा कर लेंगे, ठीक है। अब जो हस्बैंड और वाइफ जो हैं वो सिक्योरिटी सिस्टम को और ज़्यादा बढ़ा देते हैं, वो मेटल कॉइल्स को अपने जो घर के करीब है वो इर्द गिर्द लगा देते हैं। घर की जो दीवारें होती हैं ना उसके ऊपर वो मेटल कॉइल को गोल गोल वे में जो है उसको लगा देते हैं और उस पर जो है ना वो शार्प जिसे कहते हैं ना वो शार्प ब्लेड ब्लेड्स जो हैं वो लगे हुए होते हैं ताकि कोई भी इंट्रूडर आ उनके घर में आने की कोशिश करे तो उसमें अटक जाए।
तो ज़ख्मी होने की वजह से उसकी डेथ हो जाए, ठीक है। अब वो कहते हैं कि बिल्ली, उसकी बीवी जो है वो कहते हैं कि इसमें बिल्ली इसकी डेथ ना हो जाए, कहीं बिल्ली भी यहाँ से गुजरती है। तो वो कहते हैं कि नहीं, बिल्ली जो है बहुत ज़्यादा सियानी होती है तो वो कभी भी ऐसे दीवार पर नहीं चढ़ेगी, वो खुद ब खुद जो है वो अंडरस्टैंड कर लेगी इस चीज़ को, ठीक है। उसके बाद रात हो जाती है, औरत जो है वो अपने बच्चे को स्टोरी सुना रही होती है स्लीपिंग ब्यूटी। अब यहाँ पे जो आयरनिक एलिमेंट है वो यहाँ पे वो नज़र आएगा, ठीक है, कि किस तरह से एक हैप्पी लाइफ जो है वो किस तरह से अनहैप्पी हो जाती है। उसके अलावा हमें यहाँ पे जो फियर के एलिमेंट्स नज़र आते हैं उससे हम लोग ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरह से वो कैदी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, वो घर से बाहर नहीं जा सकते हैं। अब वाइट पीपल बेशक वो सुपीरियर हैं, ठीक है, उनके पास पैसा है, खाने के लिए खाना है, रहने के लिए उनके पास जगह है, उनके पास सब कुछ है, लेकिन वो सब कुछ होने के बावजूद भी उनकी ज़िंदगियों में वो सुकून नहीं है और कैदी की तरह वो ज़िंदगी गुजार रहे हैं। इंस्टेड ऑफ ब्लैक पीपल जिनके पास कुछ भी नहीं है और वो लोग अपनी जॉब को, अपने खाने को जो है वो तलाश कर रहे हैं, ठीक है। वुमन जो होती है अपने बेटे को स्टोरी सुना रही होती है स्लीपिंग ब्यूटी की कि किस तरह से एक ब्रेव पीस जो है अपनी स्लीपिंग ब्यूटी को मिल जाता है after crossing hurdles of thorns, ठीक है, कि वो सारी मुश्किलात को जो है बर्दाश्त करता है। वो जो कीड़े होते हैं, सॉरी कीड़े बोल रही हूँ, जो कांटे होते हैं, ठीक है, जो मुश्किल सिचुएशन है या फिर जो फिजिकली जो डिफ़िकल्टीज वहाँ पे बिछाई जाती हैं उन सबको वो क्रॉस करके वो स्लीपिंग ब्यूटी के पास पहुँच जाता है। तो ये चीज़ जो होती है, जो ये स्टोरी है उसके बेटे के ऊपर बहुत ज़्यादा तासुरात छोड़ देती है और बेटा जो है वो खुद को वो हीरो समझने लग जाता है। होता क्या अगले दिन, अगले दिन जो है वो बॉय ऐसा फील करता है कि जैसे वो जो प्रिंस है वो मैं खुद हूँ, जो फेरी टेल्स का प्रिंस है वो खुद को ऐसा फील करता है कि वो मैं हूँ। और वो क्या करता है कि वॉल पे चढ़ने की वो कोशिश करता है, उस वॉल के ऊपर जो है एक मेटल कॉइल लगी हुई होती है इंट्रूडर्स को घर से दूर रखने के लिए, ठीक है। वहाँ पे फेंस सिस्टम जो है वहाँ पे लगा हुआ होता है जिसके अंदर जो उसका बेटा जो है वो फंस जाता है। उस फंसने की वजह से वो ज़ख्मी हो जाता है और ज़ख्मी होकर उसकी डेथ हो जाती है और वो इतनी बुरी तरह से वहाँ पे फंस जाता है कि उसको वो लोग निकाल नहीं पाते हैं। गार्डनर बहुत ज़्यादा कोशिश करता है उसको वहाँ से निकालने की, लेकिन वो उसको नहीं निकाल पाता है। और मैन और वुमन जो है इतनी सारी जिसे कहते हैं कि तैयारियाँ करने के बावजूद भी, खुद को ब्लैक पीपल से प्रिवेंट करने के बावजूद भी अपने बेटे को जो है वो खो देते हैं। हम लोग इसी कंक्लूजन देख लेते हैं कि फैमिली जो है वो अपने आप को प्रोटेक्ट करने की कोशिश करती है फ्रॉम द आउटर फोर्सेस, लेकिन फिर भी वो खुद को प्रिवेंट नहीं कर पाती हैं। उनका बेटा जो है वो हार्म हो जाता है due to the security system जो कि उनके घर में इंस्टॉल किया जाता है ब्लैक पीपल से बचने के लिए। अब आयरॉनिकली हम यहाँ पर नजर आता है the thing they install to make themselves secure ultimately kills the boy, ठीक है, कि वो चीज़ें उन्होंने घर में इंस्टॉल की होती हैं खुद को प्रिवेंट करने के लिए, कि ब्लैक पीपल से खुद को प्रिवेंट करने के लिए उन्होंने घर में चीज़ें लगाई होती हैं, उसी उन्हीं चीज़ों के अंदर उनका बेटा जो है वो उलझ के मर जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे हमें आयरनी नज़र आती है। उसके अलावा हमें यहाँ पे ट्रेजेडी के सारे एलिमेंट्स नज़र आते हैं जो एक ट्रेजेडी के अंदर होते हैं, लेकिन हम इसको ट्रेजेडी नहीं कह सकते हैं क्योंकि ये इतनी ज़्यादा लॉन्ग नहीं है जितनी अरिस्टोटल ने अपनी पोइटिक्स के अंदर, पोइटिक्स जो थी उसके अंदर कहा था। उसके अलावा ट्रेजेडी के सारे एलिमेंट्स इसके अंदर मौजूद हैं, ठीक है। So this is all about our today's topic. If you have any questions you can tell me in comment section and please like, share and subscribe my channel.